हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Vikas31Tech। तो फ्रेंड्स, अगर आप एक Shorts Creator हैं, Shorts का चैनल है आपका, आप Shorts वीडियो बनाते हैं तो आपके लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी आ गई है जिसे सुनकर आपको काफ़ी ज़्यादा मोटिवेशन मिलेगा और इसको जानना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है अगर आप एक Shorts Creator हैं तो। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पर सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं।
तो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने लैपटॉप की स्क्रीन के ऊपर। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे short videos plus billion of viewers equal to YouTube unlock, ये यहाँ पे शो हो रहा है। आप देख सकते हैं बिलियन ऑफ व्यूअर्स हो चुके हैं। मतलब जब से लॉन्च हुआ है, जब से क्रिएटर्स ने Shorts और लॉन्ग वीडियो दोनों डालनी शुरू की हैं, तो उनका जो ओवरऑल है वो वॉच टाइम और सब्सक्राइबर ग्रोथ में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहा है, उससे काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स देखने को मिले हैं। तो आपको यहाँ पे मेनली तीन पॉइंट जानने बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं, जिसमें सबसे पहले जो आता है वो पॉइंट आप यहाँ पे देखें, 30 billion views a day, more chance to be seen. Billion of views means billion of potential fans. YouTube shorts are now generating over 30 billion views per day. 30 billion एक दिन में व्यूज आ रहे हैं शॉर्ट वीडियोस से। Don't miss out on the chance to get in front of new crowds. मतलब आप जो आप जैसे शॉर्ट बनाते हैं वैसे यूट्यूब पर जो Shorts बना रहे हैं उनके एक दिन में 30 बिलियन व्यूज यूट्यूब पर आ रहे हैं। जितनी भी Shorts बन रही हैं उनकी टोटल व्यूज जो आ रहे हैं 30 बिलियन व्यूज आ रहे हैं। मतलब आप समझ सकते हैं कि अगर आप कोई शॉर्ट वीडियो बनाएंगे तो आपके कितने ज़्यादा चांसेस हैं कि आपकी जो वीडियो है वो लाखों में चली जाए, मिलियंस में चली जाए, क्योंकि आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा यहाँ पे 30 बिलियन व्यूज आ रहे हैं एक दिन के अंदर। तो ये काफ़ी ज़्यादा अच्छी चीज़ है आपको मोटिवेट करने के लिए, तो आपको Shorts वीडियो ज़रूर बनानी चाहिए। अब दूसरी बात करते हैं दूसरे पॉइंट की, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं breathe new life into your videos, inspire fans to your use your sounds. मतलब आप अपनी फैंस जो हैं, जो आपके सब्सक्राइबर्स हैं, उनको आप अपनी साउंड्स यूज़ करने के लिए इंस्पायर कर सकते हैं, जिससे आपके ओरिजिनल कंटेंट पे आपको और ज़्यादा व्यूज़ देखने को मिलेंगे। और इसी तरीके को यूज़ करके अप्रैल में, अप्रैल 2022 के अंदर 100 बिलियन व्यूज़ जनरेट हुए हैं इसी तरीके को यूज़ करके कि इंस्पायर किया अपने फैंस को, उन्होंने उनकी साउंड्स यूज़ की, जिससे उनके ओरिजिनल कंटेंट पे उन्हें काफ़ी ज़्यादा व्यूज़ देखने को मिले। तो आप भी इस तरीके से Shorts वीडियो बना सकते हैं, आपको बनानी चाहिए। अब थर्ड और लास्ट पॉइंट है वो है be easily discover no matter the format. इसके लिए तो आपको वरी होने की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि आपको पता है जब भी आपको यूट्यूब शॉर्ट वीडियो डालते हैं तो आपके YouTube channel के ऊपर उसकी कैटेगरी बनी हुई है, मतलब आपकी लॉन्ग वीडियो की कैटेगरी अलग है और शॉर्ट वीडियो के लिए वहाँ पे Shorts का एक सेक्शन दिया हुआ है, जिससे उसे स्पेसिफिक या उसे जो आप कह सकते हैं कि टारगेटेड नोटिफिकेशंस हैं वो आपको मिलते रहते हैं, फिल्टर्स आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। आपके एनालिटिक्स में स्पेसिफिक किया हुआ है, उस सेक्शन को अलग से दिखाया गया है, जिससे लोगों को ढूंढने में आसानी रहेगी। और आपको ये भी पता है कि Shorts फीड भी देखा जा सकता है यूट्यूब पे, जिसको Shorts वीडियो देखनी है तो वो Shorts फीड से भी देख सकता है। तो ये तीनों पॉइंट्स हैं जो आपको जानने बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। आपको इसको जान के बहुत अच्छा मोटिवेशन मिला होगा, जिससे आप इंस्पायर होके और अच्छी अच्छी Shorts वीडियो बनाएंगे।
तो फ्रेंड्स, अब आप भी आज से ही और भी अच्छे अच्छे Shorts बनाना शुरू कर दें और ज़्यादा Shorts अपने चैनल पर डालने लग जाएं, जिससे आपके चैनल को भी जल्दी से ग्रोथ मिले। अगर इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन क्वेरी है आपके माइंड में तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.